डियर पेरेंट्स, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं The Winning Edge डिफेंस। इस चैनल पर हम लेके आते हैं RIMC Sainik School और Military School के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। बहुत सारे हमारे वीडियोस हैं इस चैनल पर, आपने देखे भी हैं, आप देखते भी रहे, आपका स्नेह हमें मिलता है और मुझे बहुत खुशी हुई। मैं दिल्ली में था, एक हमारे मित्र का कॉल आया कि सर आपकी तबीयत ठीक है? बिल्कुल, बड़े दिन से आपका वीडियो आया नहीं, तो एक आपको हैबिट हो गई है मेरे को देखने की, मेरे से बातचीत करने की। दिल को बहुत सुकून देता है। दुख की बात यह कि केवल एक ही फ़ोन है, बाकी लोगों ने मुझे मिस नहीं किया। तो मैं चाहता हूँ कि अगली बार अगर दो तीन दिन का ब्रेक हो जाए, आप में से ज़्यादा लोग मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं कि भाई सब ठीक ठाक है कि नहीं। अच्छा लगता है अगर कोई आपका इस प्रकार से हाल चाल पूछे। मैं अपने उस मित्र का धन्यवाद देना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से कि मुझे बहुत अच्छा लगा कि एक मित्र हैं जो आपकी सेहत के बारे में चिंतित हैं। चिंता न करें, फौजी व्यक्ति हैं, काफ़ी लाइफ स्पैन बढ़ जाता है, फौज आपको इतना फिट रखती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि RIMC Sainik School और Military School में अंतर क्या है। आप कहेंगे सर ये तो बिल्कुल हमें पता है, लेकिन आप ध्यान दें कि हमारे देश की जनसंख्या अभी 142 करोड़ हो चुकी है और मेरे चैनल पर केवल अभी तैंतीस हज़ार कुछ मित्र जुड़े हुए हैं, उसमें से भी आधे बच्चे हैं। तो मतलब <clears throat> एक करोड़ एक सौ चालीस, एक सौ इकतालीस, एक सौ बयालीस करोड़ पूरे के पूरे व्यक्ति हैं जिन्हें इसके बारे में नहीं पता। तो बना देते हैं एक वीडियो बहुत सिंपल तरीके से। जो हमारा बातचीत का तरीका है वो मुझे अच्छा लगता है कि आपको बिल्कुल सीधे सीधे समझ आता है जो मैं बात कर रहा हूँ। तो RIMC Sainik School और rms जो रा, rashtriya military school है, पहले हम इन दोनों की बात करते हैं क्योंकि दोनों आपस में जुड़वा भाई टाइप हैं। तो यहाँ लिख देते हैं Sainik School और यहाँ लिख देते हैं rashtriya military school और देखते हैं कि इनमें क्या अंतर है। Sainik School जो है वो है तैंतीस और अभी अठारह आ गए न्यू Sainik School. इनको हम अभी इस डिस्कशन से बाहर रखेंगे, कारण बताऊंगा बाद में। और rashtriya military school है केवल पांच। एक तो संख्या का ही अंतर है, वो गिने चुने। हिमाचल में एक है, <clears throat> Karnataka में दो है, राजस्थान में दो है, बस। बाकी किसी स्टेट में rashtriya military school नहीं है। लेकिन Sainik School उत्तर प्रदेश में तीन है और अगर यूपी Sainik School को मिला लिया जाए तो चार हैं। इसमें तैंतीस में यूपी Sainik School जो लखनऊ में है वो इंक्लूडेड नहीं है। अब जो न्यू Sainik School है ये वो है जो एनटीए की जो नोटिफिकेशन है उसने 18 स्कूल की लिस्ट दी है, केवल वही न्यू Sainik School है। आजकल कुछ और भी धांधली हो रही है, कई सैनिक स्कूल्स हैं जो भी न्यू Sainik School बनेंगे अगले एक दो साल में जाकर, उन्होंने अभी से अपने आप को न्यू Sainik School डिक्लेयर कर दिया है और आपको भ्रमित करके अपने पास बुला रहे हैं कि आइए हमें दो ढाई लाख रुपए की फीस दीजिए। बेसिकली सारे बिजनेस एस्टैब्लिशमेंट है, उनको एडमिशन चाहिए। और जो पेरेंट्स हैं कितने हैं, 142 करोड़ की जनसंख्या है, सारे अफेक्टेड नहीं है। मान लीजिए 10 करोड़ ही लोग हैं <clears throat> जिनके बच्चे इस एज ग्रुप में हैं, ये 10 करोड़ की जनसंख्या भी बहुत बड़ी है।
और अगर आपके पास जानकारी नहीं है, आप यहाँ कहीं ना कहीं पहुँच जाएंगे। कई लोग तो बिल्कुल बहुत बड़े गुंडा तत्व इन लोगों को चला रहे हैं, वो आपसे पैसे ले लेंगे, फिर आप पूरी ज़िंदगी उनसे पैसे वापस नहीं ले पाएंगे। तो इसलिए इन वीडियोस को आप ध्यान से देखें। आपकी जानकारी में अगर इस एज ग्रुप में ए, कुछ पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे पहली से लेकर आठवीं नौवीं तक पढ़ रहे हैं, तो उनके साथ इस वीडियो को अवश्य शेयर कीजिए। फ़ायदा क्या है? धर्म का काम है। <laughs> मेरे चैनल की तो प्रसिद्धि हो रही है, बहुत बढ़िया है, वो तो मैं आपको thank you बोलूँगा, लेकिन किसी ना किसी व्यक्ति का भला हो जाएगा आपके इस फॉरवर्ड से। इतने हम बेकार बेकार वीडियोस फॉरवर्ड करते हैं, इतने हम लड़ाई झगड़े वाले, इतने कोई हत्याओं के वीडियो, इतना एक्सीडेंट के वीडियो शेयर कर रहे हैं, तो ये जो जानकारी भरा वीडियो है मुझे नहीं लगता, और मैं सारे वीडियोस आपसे शेयर करने के लिए कहता भी नहीं हूँ, मैं कहता हूँ यार ये अच्छा है, इसको कर दो। इससे कई नए माता पिता बने जिनका बच्चा भी नर्सरी में गया है, वो शायद देखेंगे, उन्हें याद रहेगा। और ये नहीं कि आपने Winning Edge में आना है, कल अमरदीप से संपर्क करना है, आपने अपने बच्चे के बारे में ध्यान से सोचना है। और अगर आप सेनाओं में अपने बच्चे को भेजना चाहते हैं तो बड़े अच्छे ये ऑप्शंस हैं Sainik School एंड rashtriya military school, जो कि आपके बच्चे को सेना में अधिकारी बनने के लिए एक बहुत व्यवस्थित रूप से तैयारी कराते हैं। एक मैंने वीडियो बनाया कि Sainik School में बच्चों को पढ़ाने के क्या फ़ायदे हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा है कि जब वो टीनेज में जाता है, जब वो नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं होता है, तो वो मोबाइल फ़ोन से, सोशल मीडिया से, इन सब व्याधियों से दूर रहता है। बहुत ही बड़ा फ़ायदा है। मिलिट्री ऑफिसर्स, मिलिट्री जो ट्रेनर्स हैं, उनके अंडर में काम करता है और एक डिसिप्लिन नागरिक बन के, एक बहुत अच्छे उच्च आदर्शों वाला नागरिक बन के इन स्कूलों से निकलते हैं। उसके बाद वो डॉक्टर बन जाए, उसके बाद इंजीनियर बन जाए, उसके बाद पॉलिटिशियन बन जाए, उसके बाद बिजनेसमैन बन जाए, बैंक एम्प्लॉय बन जाए, सिविल सर्वेंट बन जाए, कुछ भी बन सकते हैं। पेरेंट्स का सवाल होता है कि हमारे बच्चे यहाँ पढ़ेंगे तो क्या उन्हें सेना में जाना ज़रूरी है? सेना के एग्जाम देना ज़रूरी है। वो बोलते हैं कि कम से कम दो तीन अटेम्प्ट आपने देनी है, जो स्कूल के मैंडेटरी अटेम्प्ट्स हैं उसमें नहीं हुआ तो नहीं हुआ, <clears throat> बाकी आप कुछ भी करें। और हर बार मैं उदाहरण देता हूं कि जब मैं मणिपुर में अपनी बटालियन कमांड कर रहा था तो मणिपुर के जितने भी गणमान्य नागरिक थे, उनके बच्चे थे, मुझे जानकर एक सुखद आश्चर्य हुआ कि वो किसी न किसी रूप से Sainik School इम्फाल से संबंधित थे। अभी तो नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे सैनिक स्कूल्स आ गए, लेकिन एक समय था जब Sainik School जो इम्फाल है वही एक Sainik School हुआ करता था वहां पर। तो इतना अच्छा उसका इंप्रेशन है। Sainik School के जो पढ़े हुए लोग हैं, हमारे साथ उनका संपर्क इतना बढ़िया था, उनका जो मणिपुर के बारे में जो सोच विचार है वो बिल्कुल अच्छा, एकदम नेशनलिस्ट सोच विचार था। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो न केवल अच्छे फौजी अधिकारी वहाँ से बन के निकलते हैं, बल्कि Sainik school, military school, RIMC से पढ़ के आपका बच्चा किसी भी फील्ड को ज्वाइन करता है वो अच्छा करेगा। और ये कहना भी गलत है कि Sainik School, Military School के बच्चे या RIMC के बच्चे इंजीनियरिंग में नहीं निकलते या मेडिकल में नहीं निकलते, उसकी तैयारी नहीं कराते, लेकिन वो इतना डिसिप्लिन रहते हैं कि बच्चा थोड़ा सा भी अपने लेवल पे तैयारी करेगा तो इंजीनियरिंग का एग्जाम क्रैक कर सकता है, मेडिकल का एग्जाम क्रैक कर सकता है। गारंटी नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि एक बहुत डिसिप्लिन एस्टेब्लिशमेंट से निकल कर आ रहा है।
और इतनी एक्स्ट्रा कोचिंग है, उनके टीचर्स बहुत क्वालिफाइड हैं, बड़े अच्छे सिलेक्शन सिस्टम से आते हैं, तो यहाँ का जो दर्जा है बहुत बढ़िया है। तो जो डिफरेंस क्या क्या है, डिफरेंस है कि Sainik School का उद्देश्य है सिविलियन जो हमारे नागरिक हैं उनके ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को आर्मी की तरफ मोटिवेट करना, और Military School का जो एम है, जो हमारे जेसीओ जवान हैं उनके जो बच्चे हैं उनको एक बहुत अच्छा एजुकेशन प्रदान करना और उनको मौका देना सेना में अधिकारी बनने का। तो बड़ा वो है। इसके लिए इनका जो 67-33 और जो रिजर्वेशन है इनका है 70-30। यहाँ 67% है होम स्टेट के लिए, चाहते हैं कि उसी प्रदेश के नागरिक अपने Sainik School में जाएं, और 33% अदर स्टेट के लिए। ये जो 70% है सेना सेनाओं के जेसीओज और जवान उनके बच्चों के लिए रिजर्व्ड है, और ये 30% वैकेंसीज जो हैं ये ऑफिसर्स के बच्चों और सिविलियंस के बच्चों के लिए रिजर्व्ड है। मोटा मोटा अंतर आपको समझना चाहिए कि Sainik School और Military School में क्या अंतर है। तो यहाँ तक हमारा जो डिस्कशन है चल रहा है, यहाँ पर फिर से लिख देना, वही लिख देते हैं 33 और यहाँ लिख देते हैं 5। अब दूसरा है, यहाँ पर भी एडमिशन 6 और 9th में होता है और यहाँ पर भी एडमिशन 6 और 9 में होता है, और गर्ल्स हैं वो दोनों में ही अभी जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है तो केवल 6 में ले जाते हैं लड़कियां। थोड़े आने वाले समय में उनके लिए वैकेंसीज क्रिएट होंगी और 9th में भी लिया जाएगा। RMS में 11वीं में भी बच्चों को लिया जाता है, लेकिन एक या दो ही वैकेंसी होती है, वो 10th की मेरिट के आधार पर लिया जाता है। ये इसको हम ज़्यादा प्रोपोगेट नहीं करते, ज़्यादा इसके बारे में जानकारी शेयर नहीं करते। और बल्क एंट्री दोनों में ही क्लास 6 में है। ज़्यादा सीटें कब है, इनमें कम से कम 3500 सीट्स हैं और इनमें कम से कम 500 सीट्स हैं। साल में एक ही बार दोनों का एग्जाम होता है। सिमिलैरिटी ज़्यादा है, इनमें डिफरेंसेस कम है। पेपर पैटर्न में थोड़ा सा अंतर है वो बताऊंगा, सिलेक्शन प्रोसेस में थोड़ा सा अंतर है वो बताऊंगा, लेकिन इनका जो सिलेबस है वो बिल्कुल सिमिलर है, बिल्कुल सेम है। क्लास 5th NCERT, अगर ये बच्चा तैयार है तो एग्जाम क्लियर कर सकता है। इनमें थोड़ी मार्क्स जब Sainik School के हैं गणित के 200 नंबर है, यहां पर 50 ही हैं मैथ्स के, इंग्लिश या लैंग्वेज के उसमें केवल पास ही करना होता है क्लास 6 में, 50 मार्क्स हैं वो काउंट नहीं होते हैं मेरिट में, और आपके इंटेलिजेंस के 50 हैं और जनरल सोशल स्टडीज वगैरह के 50 नंबर हैं। तो ये बस इस प्रकार से 170 नंबर मानते हैं, 150 ही हो गए क्योंकि 20 नंबर का इसमें इंटरव्यू होता है। Sainik School में इंटरव्यू नहीं होता है, ये बड़ा अंतर है। <clears throat> अब ये जो 200 मार्क्स मैथ्स के हो गए, उसके बाद 50 और 50 ये आपका हो गया लैंग्वेज का, और आपका तीन सौ में से नहीं, तीन सौ में से डेढ़ सौ नंबर है मैथ्स के, दो सौ नहीं डेढ़ सौ है, और फिफ्टी है लैंग्वेज के, फिफ्टी है जनरल स्टडीज के और फिफ्टी है इंटेलिजेंस के। तो टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स हैं क्लास सिक्स में। और इसी प्रकार क्लास नाइन में चार सौ नंबर का एग्जाम होता है दोनों <clears throat> का ही इसमें, और उनमें भी इसी प्रकार से सब्जेक्ट्स पचास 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 हैं। यहाँ पर चार सौ में से Sainik School के दो सौ मार्क्स मैथ्स के हैं। तो Sainik School में अगर आपका बच्चा जा रहा है और उसकी मैथ्स बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, Military School में वो जो क्राइटेरिया मैथ्स के नंबर भी बाकी सब्जेक्ट के बराबर ही हैं। अब Sainik School में क्लास सिक्स में एक लैंग्वेज आता है, इंग्लिश नहीं है, इंग्लिश भी उसमें शामिल है, लेकिन उसको लैंग्वेज कहा जाता है। तेरह भाषाओं में ये एग्जाम लिख सकता है बच्चा लैंग्वेज का। इंग्लिश है, हिंदी है, मराठी, पंजाबी, असमी, सब कुछ है इसमें। वो आप नोटिफिकेशन पे जाए, उसका लैंग्वेज का हमने अलग वीडियो बनाया। RMS में इंग्लिश का पेपर पास करना जरूरी है। पचास में से साढ़े सत्रह नंबर कम से कम लाने हैं उसने, थर्टी फाइव परसेंट। ये अंतर है, और ये पास करना ही है, ये मेरिट में काउंट नहीं होता है। जो इंग्लिश के उसके मार्क्स है मेरिट में काउंट नहीं होंगे, ये बड़ा अंतर है। तो जब आप Sainik School और Military School की तैयारी कर रहे हैं, एक तो मैथ्स का वेटेज अलग है दोनों का, एक इंग्लिश का पेपर यहाँ क्लियर करना जरूरी है, और Sainik School का एग्जाम आप बिना इंग्लिश पढ़े भी क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि आप हिंदी को भी चुन सकते हैं भाषा में। और सभी के लिए 12.5 नंबर लाना, 50 में से 25% ही लाने हैं, <clears throat> सेक्शनल कट ऑफ जो बोलते हैं। और टोटल 300 में से 120 नंबर लाया, लाने वाला बच्चा पास माना जाता है। यहां भी बड़ा पंगा है, इस बारी <laughs> पिछहत्तर हजार बच्चे पास हो गए। सभी लोग कह रहे हैं मैंने Sainik School में एग्जाम क्लियर कर लिया है, लेकिन 120 वाला भी पास है और 299 वाला भी पास है, और कई जगह कट ऑफ जो है 250 से ऊपर गया है। तो अगर आप Sainik School पास करना चाहते हैं तो 250 मार्क्स आपको मिनिमम किसी भी कैटेगरी में अगर इतना नहीं ला रहे हैं तो आपका Sainik School में एडमिशन बहुत ही मुश्किल है। यहां पर मैंने बताया 150 नंबर ही काउंट होंगे, 20 नंबर इंटरव्यू के हैं, तो 150 में से 80-90 नंबर अगर बच्चा लेके आ रहा है तो बहुत उसके चांसेस हैं <clears throat> और rashtriya military school में एडमिशन पाने के। तो ये जो मोटा-मोटा जो डिफरेंसेस हैं ये आपने ध्यान में रखना है। इनकी भी ट्रेनिंग सेम होती है, सीबीएसई पैटर्न पर है, सब में पीसीएम पढ़ाया जाता है, सब में साल में एक ही बार एग्जाम होता है, एक ही समय पर इनके फॉर्म्स आते हैं, एग्जाम एक डेट को नहीं होता, अलग-अलग होते हैं। लेकिन ये जो इनके सिमिलरिटीज़ हैं और डिफरेंसेस हैं ये जानना आपको आवश्यक है। अब है इनका सिलेक्शन रेट, बहुत सारे लोग पूछते हैं सर इनका सिलेक्शन रेट कितना है, तो इनका सिलेक्शन रेट 30 से लेकर 60% किसी किसी साल में बहुत अच्छा चल जाता है, किसी साल में बहुत नीचे चला जाता है, लेकिन 30 परसेंट में कुछ 10 से 12 परसेंट ही जाएंगे शायद एनडीए में, ज़्यादा भी जा सकते हैं। उसके बाद सीडीएस में भी जाते हैं, एफकैट में भी जाते हैं, क्योंकि ये लोग छोड़ते नहीं हैं। तो ओवरऑल जो सेनाओं में सिलेक्शन परसेंटेज है 45 से 50 परसेंट अगर मान ले तो काफ़ी है। तो ये बहुत बड़ा परसेंटेज है। आज मैं सुबह पढ़ रहा था एक वेबसाइट पर कि RIMC का है 70 से लेकर 80 परसेंट एनडीए का सिलेक्शन, Sainik School से हम 35 से 50 परसेंट मान लें तो नेशनल एवरेज है 0.6 परसेंट, मतलब देश का एवरेज ये है। तो जो भी व्यक्ति पूछता है Sainik School RIMC में पढ़ाने के फायदे, वो अगर इस परसेंटेज को समझ ले तो आपको अपने सारे फायदे क्लियर हो जाएंगे। फिजिकल फिटनेस है, बच्चे का चहुमुखी विकास है, बच्चे का कम्युनिकेशन स्किल्स है, बच्चे का बहुत सारा जो व्यक्तित्व का विकास होता है, जो ये एस्टैब्लिशमेंट्स कर रहे हैं वो बाकी स्कूल नहीं कर पाते हैं। इसीलिए जो नेशनल जो एवरेज है वो 0.6 परसेंट है राष्ट्र की एवरेज। अब आप देखिए अंतर कितना है। तो ये चीज़ें जानना ज़रूरी है अगर आप Sainik School या Military School में बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं। लड़कियों के लिए थोड़ा बैड न्यूज़ यह है कि लड़कियों की सीट्स बहुत कम हैं। rms में 50 सीट्स है मान लीजिए पांच स्कूल में, हर स्कूल में 10, और Sainik School में 10 या 10 परसेंट मिनिमम तो 10 है। तो पांच होम स्टेट के, पांच आउटसाइड के, तो हर जगह पर हर, हर कैटेगरी में S C, S T, O B C, defence और जनरल में एक एक ही सीट आती है लड़कियों की। <clears throat> तो लड़कियों को मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा करनी पड़ेगी, उनकी संख्या कम है, लेकिन लड़कियां बिल्कुल डटी हुई हैं और बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ रही हैं, और कई स्टेट्स में लड़कियों के मार्क्स लड़कों से भी ज़्यादा है। घबराना नहीं है। तो ये थे मोटे मोटे जो अंतर है। अब इन दोनों के ही rms और Sainik School के फॉर्म्स कब आएंगे? अक्टूबर के महीने में आएंगे। इनका नवंबर के महीने में एग्जाम जमा हो गया। दोनों के ही फॉर्म ऑनलाइन फॉर्म जमा होते हैं और आपको ऑनलाइन ही इसका एडमिट कार्ड मिलेगा और जनवरी के महीने में ही एग्जाम होगा, ये ध्यान रखना। तो इकट्ठा होता है सीधे सारा पेपर, सब्जेक्ट्स अलग अलग हैं लेकिन वो अलग अलग सेक्शन में बड़े होते हैं। जाएंगे ढाई घंटे के लिए और उसके तीन घंटे के लिए, क्लास सिक्स का ढाई घंटे का है और क्लास नाइन का तीन घंटे का है, ऐसे ही Military School का भी है, तो वो भी अच्छा है। अब दोनों का ही एज ब्रैकेट सेम है। क्लास सिक्स के लिए टेन से ट्वेल्व ईयर्स और क्लास नाइन के लिए थर्टीन से फिफ्टीन ईयर। ये डेट होती है थर्टी फर्स्ट मार्च को देखी जाती है, जिस साल बच्चे ने एग्जाम देना है, जिस साल स्कूल ज्वाइन करना है, और फर्स्ट अप्रैल से ये स्कूल की टर्म स्टार्ट मानी जाती है।
<clears throat> अभी Sainik School का ई काउंसलिंग हो गया, उसके बारे में एक अलग वीडियो बनेगा। लेकिन ये आप ध्यान रखिए कि ये सब चीज़ें आपके लिए जानना आवश्यक है। और बच्चा Sainik School में, Military School में क्लास फिफ्थ और क्लास एट्थ, Sainik School में फिफ्थ में पढ़ रहा होना चाहिए, मैंडेटरी नहीं कि आजकल उस स्कूल का सर्टिफिकेट मांग रहे हैं। Military School में फिफ्थ पास होना चाहिए, यहाँ पर एट्थ पास होना चाहिए रिकॉग्नाइज Sainik School से। इनके साथ आपका Sainik School के लिए डोमिसाइल जो सर्टिफिकेट है वो इंपॉर्टेंट है, किस स्टेट के रहने वाले, क्योंकि स्टेट के आधार पर vacancies. Date of birth, Aadhaar card, date of birth certificate और आधार कार्ड ये होना चाहिए। एक बड़ा जो अंतर है, जो rms की फी है वो Sainik School का आधी है, Sainik School डिवाइडेड बाय टू। इनकी एक लाख अस्सी हज़ार है तो इनकी सतहत्तर हज़ार ही है। ब्रैकेट है, डेढ़ लाख से एक लाख अस्सी हज़ार सालाना फीस है, ये बहुत है। उसमें सब्सिडीज़ वगैरह काफ़ी चीज़ें हैं, उसके लिए हमने अलग अलग वीडियो बनाए हुए हैं। लेकिन जब आपका बच्चा Sainik School की तैयारी कर रहा है तो आप Military School का भी, हमारा जो कोर्स चलता है, हम तो दोनों की इकट्ठी तैयारी करते हैं, बच्चों को सारे सब्जेक्ट पढ़ाते हैं। Military School में क्लास नाइन्थ में हिंदी का भी पोर्शन आता है बीस नंबर का, Sainik School में नहीं है। ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। कई बच्चे हिंदी का एग्जाम पास ही नहीं कर पाते और नेशनल लेवल पर है वो। आप साउथ इंडिया के, आप नॉर्थ ईस्ट के हैं, आप जे एंड के के हैं, आप उत्तर प्रदेश के हैं, सबने हिंदी का पोर्शन अटेम्प्ट करना होता है। अब चलते हैं इनका जो अलग एस्टेब्लिशमेंट है। मुझसे कारण क्या है, मुझे कहते हैं सर हमने बच्चे का Sainik School और RIMC की तैयारी करानी है। मैंने कहा ये तो दोनों अलग अलग हैं जी, Sainik School और rms दोनों भाई भाई हैं, लेकिन RIMC बिल्कुल ही अलग है। RIMC क्लास एट्थ में एडमिशन लेता है और खाली एट्थ में लेता है। ये साल में एक बार लेते हैं, वन पर ईयर है। ये साल में दो बार लेते हैं। इनकी टर्म स्टार्ट होती है पहली जनवरी को और पहली जुलाई को। इनकी टर्म स्टार्ट होती है पहली अप्रैल को। ये साल में एक बार एग्जाम होता है टेंथ और ट्वेल्थ का। इनका साल में दो बार ही बोर्ड के <laughs> एग्जाम होता है, टेंथ के और ट्वेल्थ के। अकेला स्कूल है RIMC, Dehradun, Dehradun में स्थित है। इंडिया में अकेला स्कूल है जिसमें दसवीं और बारहवीं के बोर्ड एग्जाम साल में दो बार कंडक्ट किए जाते हैं। तो ये आठवीं में ही एडमिशन होता है। मेरे पास ऐसे भी व्यक्ति आते हैं कि हमें अपने बच्चे को RIMC में क्लास नाइन्थ में डालना है, ऐसा कोई सुविधा ही नहीं। तो आप कहेंगे ये बड़ा बेसिक से वीडियो है तो हमें सब पता है, लेकिन आपको जानकारी ये पाकर हैरानी होगी कि ये बेसिक जानकारी भी नहीं है लोगों के पास में। इतना जानकारी का अभाव है या जानकारी का ओवरलोड है, वो समझ नहीं पाते क्या सही है क्या गलत। तो मैं आजकल सबको बोलता हूँ कि Sainik School, Military School, मेरे को भी जानकारी चार साल पहले नहीं थी। जब तक मैं बटालियन कमांड करता, सेना में अपनी ब्रिगेड का डिप्टी कमांडर था, इंस्ट्रक्टर था वॉर कॉलेज में, ये हमें कभी जानने की आवश्यकता ही नहीं हुई। अब जब हमने अपना कंपनी स्टार्ट किया और Sainik School के लिए बच्चों को पढ़ाना शुरू किया तो बहुत आवश्यक है कि हम इन चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करें।
तो इसलिए मैं इस जानकारी को बिल्कुल फिल्टर करके जिस भाषा में आप समझते हैं उसमें आपको समझाता हूँ। दोनों का ही RIMC और Sainik School का ही एक नंबर याद कर ले, प्लस माइनस 1.25। अगर आपके बच्चे का चश्मे का नंबर इससे बड़ा है तो एलिजिबल नहीं है। और एक कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट, मैंने इससे पहले अपने दूसरी कंपनी के लिए एक एनडीए का वीडियो बनाया, वो ये टेस्ट भी करा लें। एक हमारा बच्चा सब में निकल गया है, <clears throat> RIMC के एग्जाम में इंटरव्यू भी क्लियर हो गया, मेडिकल में कलर ब्लाइंडनेस करके रह गया। और जो अंतर था जो Sainik School और Military School में है, मैंने बताया था Sainik School ये rms, अब यहाँ RIMC भी लिख देते हैं। रिटन एग्जाम तीनों में ही होता है, इनका पैटर्न बता दिया। RIMC का रिटन एग्जाम ये दोनों एमसीक्यू बेस्ड होते हैं, सारे क्वेश्चन बहुविकल्पी होते हैं। यहाँ पर मैथ्स, इंग्लिश और जीके ये दोनों सब्जेक्टिव होते हैं, ये ऑब्जेक्टिव होता है, एमसीक्यू बेस्ड होता है। इंटरव्यू Sainik School में इंटरव्यू नहीं होता, rms में होता है 20 नंबर का, उसमें होता है नाइन्थ में 50 नंबर का, ये सिक्स में, ये नाइन्थ में, और RIMC में होता है 50 नंबर का। इसमें 50% हर एक में लाना आवश्यक है। पासिंग RIMC का पासिंग मार्क्स सेक्शनल कट ऑफ भी बहुत हाई है, इनमें तो 25-25% ही लेके आने हैं, ओवरऑल 40% लाने हैं। लेकिन यहाँ पर आपको मैथ्स में, इंग्लिश में, जीके में 50% मार्क्स स्कोर करने हैं इंडिविजुअली, ताकि आप पास माने जाएं। <clears throat> ये चीज़ें जानना जरूरी है। अब RIMC में लड़कों के लिए हर छः महीने में 25 सीट्स हैं और गर्ल्स के लिए 5 सीट है, बस ये भी ध्यान रखना, बहुत ही कम सीट्स हैं। और देश का जो सबसे मुश्किल अगर एग्जाम माना जाएगा कंपटीशन के लिहाज से वो RIMC है, क्योंकि इसके लिए तकरीबन 1.5 लाख बच्चे अप्लाई करते हैं हर छः महीने में, इतना ज़्यादा कंपटीशन है RIMC के लिए। तो ये वीडियो आपकी जानकारी के लेवल को बढ़ाने के लिए, ये वीडियो जो है आपसे एक संवाद स्थापित करने के लिए। कई नए लोग जुड़ते हैं रोज़ हमारे चैनल से, मैं चाहता हूँ जो शुरू के पिछले 2-3 महीने वाले वीडियोज़ है अपने समय पर देख लें। बहुत सारी जानकारी है इन वीडियोज़ में, उससे मेरा क्या होगा, हर एक व्यक्ति मेरे को कॉल करता है तो उस हर एक का कॉल का जवाब देना संभव नहीं हो पाता है। तो ये वीडियो आप देखिए और कमेंट सेक्शन में लिखिए, कुछ समझ आया, कुछ समझ नहीं आया, सब कुछ समझ आ गया, थैंक यू लिख दीजिए, जय हिंद लिख दीजिए, हमें बहुत अच्छा लगेगा। और हमसे आप बातचीत का सिलसिला बनाए रखिए। This is Colonel Amardeep. हमारी जो अकेडमी है The Winning Edge Defence Academy Dehradun में हमारे ऑफलाइन कोर्स चल रहे हैं Sainik School के, RIMC के। ऑनलाइन हमारे तो 10-11 बैचेस चल रहे हैं। आप कभी भी स्क्रीन पर दिए हुए नंबर से हमसे संपर्क करेंगे, व्हाट्सएप कीजिए बच्चे का नाम और डेट ऑफ बर्थ, हमारा ऑफिस आपसे संपर्क करेगा और आपको इन चीज़ों के बारे में और भी जानकारी हम देंगे। Thank you, bye bye and जय हिंद।